To online classes by SUDHA MAM. So हमने इसके पहले के वीडियोस में फोर पार्ट्स में डिस्कस किया था Price Rise के बारे में। अब हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा इसी चैप्टर का बहुत ही important topic, that is consumer awareness, जिसे हिंदी में कहा जाता है जागो ग्राहक जागो, जिससे रिलेटेड आपको कुछ एडवर्टीजमेंट भी आपने टेलीविज़न में देखी होगी, जो लोगों तक ये बात पहुंचाने का काम किया जाता है कि being a consumer, being a ग्राहक, हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हम सावधानी नहीं बरतते हैं तो कहीं कोई भी चीज़ आप अगर ख़रीदने जाते हो तो आपके साथ गलत काम किया जा सकता है, आपको लूटा जा सकता है। तो उसी टॉपिक को हम यहाँ पे डिटेल में स्टडी करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। Nowadays, every person is a consumer in one way or the other. Many items of same features of different brands are available in market. Illiterate and unaware consumers do not have complete knowledge or information about diversity and alternative uses of goods. As there are several middlemen between producers and consumers, the consumer is exploited in many ways. आज के डेट में किसी को भी हम कंज्यूमर कह सकते हैं, भले वो दो रुपए की चीज़ खरीद रहा हो, पचास रुपए की चीज़ खरीद रहा हो, वो कंज्यूमर कहलाता है, ग्राहक कहलाता है। अब आप मार्केट में निकलेंगे तो एक ही तरीके की चीज़ के आपको इतने सारे ब्रांड्स नज़र आएंगे कि आप खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या चीज़ ली जाए। पर जो लोग पढ़े लिखे हैं उनके लिए असली चीज़ और नकली चीज़ में डिफरेंसेस, अ, ढूंढना काफ़ी आसान हो जाता है। लेकिन ऐसे लोग जो कैसे बताए जा रहे हैं, इलिटरेट बताए जा रहे हैं, जो अनपढ़ हैं और जिनको ये पता नहीं है कि ये जो हम चीज़ वस्तु खरीदने जा रहे हैं ये कितना अच्छा है हमारे लिए और कितना अच्छा नहीं है। इसके अलावा जो भी चीज़ बन करके मार्केट में हम तक पहुंचाई जाती है, कंज्यूमर तक पहुंचाई जाती है, उसमें कुछ लोग देखने को मिलते हैं जिसमें आते हैं मिडलमैन। Now what is middleman? ऐसे लोग जो चीज़ों को मेन मार्केट्स तक पहुंचाने का काम करते हैं एंड प्रोड्यूसर्स जो चीज़ों को बनाने का काम करते हैं, और वो जब हम तक पहुंचता है तो हम कंज्यूमर बन जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस बताए जा रहे हैं जिसकी वजह से कंज्यूमर का जो एक्सप्लॉयटेशन है, जो कहा जाता है शोषण होना, वो कई तरीकों से आपको करते हुए लोग नज़र आएंगे। कैसे? डुप्लीकेट चीज़ों को बेच देना, ऐसे लोगों के त-, को जो सिर्फ बॉक्सेस को देख करके ही चीज़ों को ख़रीदना पसंद करते हैं। ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स आए हैं जिसको हम, अ, उसकी वैल्यू की वजह से या उसकी ओरिजिनलिटी की वजह से मैक्सिमम रेट में परचेज़ करते हैं, लेकिन वही चीज़ जब डुप्लीकेट आ जाती है तो ये डिफरेंसेस पत-, पता करना एक पढ़े लिखे लोग के लिए और एक अनपढ़ लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। आगे देखते हैं कि इसमें हम आगे क्या टॉपिक डिस्कस करेंगे। The system wherein the goods and services that the Consumer buys in lieu of money are of good quality, proper weight and at a reasonable price is known as a consumer protection. Consumer protection is not just an agitation but it is a movement of consumer awareness. Consumer awareness is a movement of moment of consumer protection. Consumer protection is a well organized program for the people of the society to make them mature consumers with the help of which anti-consumer activities, exploitation and deceptions may be faced. Ralph Nader started a movement in America to bring consumer awareness. Thus, he called pioneer of consumer movement. अभी किस चीज़ को बताया जा रहा है? एक ऐसा सिस्टम जहाँ पर गुड्स यानी चीज़ों का जो लेन देन होता है, खरीदना बेचना होता है या जो भी सर्विसेज होती है यहाँ वहाँ आने जाने की, ये सब कंज्यूमर के तहत उसके इर्द गिर्द ही होता है, वो पैसों के लेन देन से होता है। तो जब हम किसी चीज़ का पेमेंट कर रहे हैं तो उसकी क्वालिटी कैसी होनी चाहिए? गुड, वज़न प्रॉपर होना चाहिए और उसका प्राइस भी रीजनेबल होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जिस भी पर्टिकुलर टर्म में ऐड, ऐड की जाती हैं उसे हम कंज्यूमर प्रोटेक्शन कहा जाएगा, यानी ग्राहकों की सुरक्षा हेतु इन चीज़ों का ध्यान में रख करके एक गवर्नमेंट ने एक प्रक्रिया की है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन सिर्फ एक पहल नहीं है बल्कि एक ऐसा कदम उठाया गया है जिसमें कंज्यूमर को कैसे जागरूक किया जाए। कंज्यूमर जागरूक रहेगा तो वो अपनी प्रोटेक्शन, अपनी सेफ्टी के लिए लड़ाई लड़ेगा। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक ऐसी चीज़ है जिसमें बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से आपको प्रोग्राम मिलेंगे जो समाज में रहने वाले लोगों के लिए, उनकी मेच्योरिटी के हिसाब से उन तक चीज़ों को पहुंचाने के लिए, ऐसे लोग जो कंज्यूमर का एक्सप्लॉयटेशन है, एंटी कंज्यूमर एक्टिविटीज़ करते हैं या चीज़ों को ज़्यादा रेट में खरीदते हैं, उनसे उनको बचाया जा सके। ऐसा ही एक मूवमेंट शुरू किया गया था राल्फ नाडार के द्वारा, जो अमेरिका में थे, जिन्होंने ग्राहकों को जागरूक करने का काम शुरू किया था। इसीलिए हम कह सकते हैं कि वो कंज्यूमर मूवमेंट के पायनियर मतलब स्तंभ माने जाते हैं। Satisfaction of consumer is our motto. Consumer is the king of the market. Such statements such been exaggerated and ex- deceptions in the present time. Producers, entrepreneur or trader produce things as per their ability and convenience. Later on, they try to attract consumers through entice advertisements. ग्राहक की संतुष्टि ही हमारा मुख्य उद्देश्य है। ऐसा आपको जगह जगह बैनर लगा हुआ नजर आएगा, एडवर्टीजमेंट में भी नजर आएगा। सेम तरीके से ग्राहक ही मार्केट का राजा है, ये भी आपको सुनने में नजर आएगा। काफ़ी ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके, काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के साथ मेल जोल करके ये आपको हर जगह ऐसे लोग बोलते हुए एडवर्टीजमेंट में, बैनर्स में नज़र आएंगे। बट जो भी चीज़ों को प्रोड्यूस करता है, यानी प्रोड्यूसर जो हम तक चीज़ों को पहुंचाने का काम करता है, फिर भले वो ट्रेडर हो, वो क्या करता है, उन चीज़ों को हम तक लाने के लिए अपनी क्षमता के हिसाब से और अपनी फैसिलिटी के हिसाब से मार्केट में चीज़ों को पहुंचाने का काम करता है। बाद में वो कोशिश करता है कि कैसे वो ग्राहकों को अपनी चीज़ों को मैक्सिमम परचेज करने के लिए अट्रैक्ट करे, तो उसका एक ही मोड है, क्या है, टीवी के माध्यम के द्वारा, रेडियो के माध्यम के द्वारा, या फिर जगह जगह चीज़ों को बड़े-बड़े वेबसाइट की मदद से, होर्डिंग्स यानी बैनर्स की मदद से और दूसरे तरीके के जो एडवर्टीजमेंट के प्रचार के तरीके हैं उन सभी की मदद से वो क्या करता है, अपनी किसी भी चीज़ को उसकी मैक्सिमम एडवर्टीजमेंट करेगा। अब हम जानते हैं कि जब हम रोड पे जाते हैं तो ऐसे हज़ारों आपको बैनर्स नज़र आएंगे अलग-अलग चीज़ों के जो हमें काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। तो उसकी मदद से क्या होगा कि एक ही चीज़ जब हम रोज़-रोज़ देखेंगे तो कभी ना कभी हमारे मन में आएगा कि हमें ये चीज़ ट्राई करना चाहिए। तो ये इनका मेन तरीका होता है कंज्यूमर्स को कन्विंस करने का। Because of it, consumer finds it difficult to purchase or choose proper commodity and it is guided towards the false way and is thus exploited. अब ज़रूरी नहीं है जो चीज़ जितनी अच्छी दिखती है वो उसकी क्वालिटी भी उतनी अच्छी हो। जिस चीज़ की एडवर्टीजमेंट ज़्यादा होती है पॉसिबिलिटी उस चीज़ में एक्सप्लॉयटेशन की ज़्यादा होती है, मिलावट की ज़्यादा होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ज़्यादा दिखता है वो बिकता है, बट श्योरली हम ये भी कह सकते हैं कि जो जितना बिकता है गारंटी नहीं है कि उस प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो अच्छी हो, क्वांटिटी अच्छी हो या वो सेटिस्फाई कर सके कंज्यूमर की ज़रूरतों को। इस वजह से कंज्यूमर कई बार एक्सप्लॉइट हो जाते हैं। अब बात करने जा रहे हैं कौन से नए कानून कायदे कंज्यूमर की एक्सप्लॉइटेशन के ऊपर बनाए गए हैं, कौन सी नई चेंजेस लाए गए हैं जिससे ग्राहकों का शोषण ना हो। चलो देखते हैं। Consumers are exploited by the producers and traders in different ways, which is given below. He is exploited by providing commodity of less weight than the one printed on the packet, by providing slightly defective or fake commodities goods, overpricing by providing adulterated goods which are dangerous or harmful for health, unsatisfactory after sale services, example, not providing construction goods or services as pre, per predetermined conditions, in providing electricity, banking, insurance, telephone or medical facilities, seller or trader shows negligence and humiliates, humiliates consumer by cheating in selection of goods by attractive and deceptive advertisements, by adopting malpractices of selling, by selling fake goods in such a manner that they cause physical as well as mental harassment, by creating artificial scarcity and by not providing complete information, consumer is cheated. तो कंज्यूमर कई तरीके से, कई तरीके से उनका शोषण किया जाता है प्रोड्यूसर्स के द्वारा और ट्रेडर्स के द्वारा। जैसे कि उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है ऐसी चीज़ को देना जिसका पैसा ज़्यादा चार्ज किया जाता है लेकिन वेट लेस होगा, पैकेट पे जो प्रिंट होगा उससे ज़्यादा पैसा उसे ठग लिया जाता है, या फिर डिफेक्टिव चीज़ों को दे दिया जाता है, या गलत चीज़ों को पहुंचा दिया जाता है, या रेट ज़्यादा उनसे ले लिया जाता है, या फिर ऐसी चीज़ें जो उनके लिए सेहत के लिए हानिकारक होती हैं वो चीज़ों को पहुंचाना जिससे उनके सेहत में नुकसान हो, वो सेटिस्फाइड नहीं हो पाता जब चीज़ें बिक जाती हैं। एक बार जो चीज़ बिक गई हम उसको दोबारा नहीं ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि जब हम चीज़ों का कंस्ट्रक्शन करवाते हैं तो जनरली क्या होता है, एक बार जो कंस्ट्रक्शन हो गया उसके बाद आप उसको लौटा तो सकते नहीं, आपको जो भी कॉन्ट्रैक्टर ने या किसी ने भी जिस चीज़ को भी, अ, पक्का करने से पहले जो आपसे प्रॉमिसेस किए थे, अगर वो आपको अपनी चॉइस का सामान नहीं देगा तो आप मजबूर हो जाते हैं उसी चीज़ को लेकर के चलने में। इन शॉर्ट, जो भी चीज़ें दिलवाने से पहले, पैसा डिस्कस करने से पहले जो आपको आश्वासन दिए जाते हैं, अगर वो आपको ना दिए जाएं तो भी आपको अजीब लगता है। सेम तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना हो, बैंकिंग लाइन हो गई, इंश्योरेंस लाइन हो गई, टेलीफोन की एरिया हो गई, मेडिकल फैसिलिटीज़ हो गई, ये सभी एरिया ऐसी हैं जहाँ पे जो सेलर्स होते हैं, ट्रेडर्स जो होते हैं, या तो अपनी इच्छा नहीं दिखाते, आपको इग्नोर करते हैं, या वो ऐसी चीज़ें दिखाते हैं जिससे कंज्यूमर जो है वो काफ़ी ज़्यादा ह्यूमिलिएट हो जाता है, वो चीटेड फील करता है। उसको ऐसी चीज़ें दिखाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा लुभावनी होती है, अट्रैक्टिव होती हैं एडवर्टीज़मेंट की मदद से, या फिर ऐसी चीज़ें जो गलत तरीके से बेची जा रही होती हैं उनकी तरफ इनको आकर्षित की करता है। इससे क्या होगा, गलत चीज़ों को बिक-, बिकाने में ये ट्रेडर्स और सेलर्स मदद करते हैं, जिसकी वजह से कई बार जो कंज्यूमर है उसको physical as well as mental harassment का भी वो एक बोलते हैं ना, एक रीज़न बनना पड़ जाता है। तब जब ऐसी आर्टिफिशियल चीज़ें हमारे साथ की जाएंगी तो नेचुरल है कंज्यूमर जो है वो भटक जाते हैं और चीटेड फील महसूस करते हैं। अब जो लोग पढ़े लिखे हैं वो तो चीज़ों को खरीदने से पहले दस बार सोचेंगे, लेकिन अगर अनपढ़ लोगों को डिफरेंसेस सिर्फ दस रुपये का ही किसी भी चीज़ पे दे दिया जाए तो उनके लिए वो दस रुपये बहुत मायने रखते हैं। तो वो क्या करेंगे, फेक चीज़ों को, गलत चीज़ों को खरीद लेंगे और जिसका बाद में जो इम्पैक्ट आता है काफ़ी ज़्यादा डेंजरस देखने को मिलता है। कई बार तो वो ऐसी सिचुएशन पैदा कर देते हैं जिसमें चीज़ों की खपत हो गई, कमी हो गई, और जिससे क्या होगा, कंज्यूमर जो है वो चीज़ों को खरीद के रखने में मजबूर हो जाता है और एट the end वो चीटेड फील महसूस करता है। तो ये तो किन किन तरीक़ों से चीट किया जाता है उसके बारे में पढ़ा। अब कंज्यूमर एक्सप्लॉयटेशंस के कारण कौन-कौन से हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। Consumer is exploited because of the following reasons. जो ग्राहक है वो कई सारे रीजंस की वजह से एक्सप्लॉइट होता है, उसका शोषण होता है। जिसमें पहला है consumer is himself herself responsible. सबसे पहले तो कंज्यूमर जो है, जो भी ग्राहक है, वो खुद ही जवाबदार होते हैं उनके साथ जो भी एक्सप्लॉयटेशन होता है उसके लिए। कैसे? Traders, producers, organisers take undue advantage of consumers by ex-, exploiting them in a different ways because of ignorance, lack of awareness, literacy, lack of tendency to become organized and oppose, lack of preparation and tendency to fight legally against exploitation. जो भी विक्रेता हैं, जो भी हम तक चीज़ों को पहुंचाने का काम कर रहे हैं, चीज़ों को अरेंज करने वाले जो लोग होते हैं, कई बार ग्राहकों का फ़ायदा उठा लेते हैं। कैसे? उनको एक्सप्लॉइट करने का। जैसे कि हम क्या करते हैं, हमने ऑर्डर दे दिया तो हम उनको इग्नोर कर देंगे, हमें नहीं पता होता कि वो जो चीज़ें हमें दे रहे हैं उसके कितने फ़ायदे हैं और कितने नुकसान हैं। पढ़े लिखे ना होना, कंटिन्यूअस हमारी उन पर नज़र ना होना, फिर किस तरीके से वो काम कर रहे हैं उसको उस पर निगाहें ना रखना, उनके जो भी फ़ायदे होते हैं जब वो गिनवाने लगते हैं और अगर हमें उसमें कुछ नेगेटिविटी लगती है तो उनके खिलाफ ना बोलना, चीज़ों की प्रैक्टिस ना होना, प्रिपरेशंस ना होना, तो भी दिक्कत आ जाती है। एट the same way यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब हमारे में ये हिम्मत नहीं होती कि इनके खिलाफ अब हमें लीगली एक्शंस लेना पड़ेगा, तो हम कहीं ना कहीं चीटेड फील महसूस करते हैं। तो ये हमारी गलती है कि हम हर चीज़ पे अपनी निगाहें नहीं जमाते हैं और आंख बंद करके जिसने जो बेच दिया उस पर भरोसा कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ही रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे साथ हुए एक्सप्लॉयटेशन के लिए। दूसरा आ रहा है लिमिटेड इंफॉर्मेशन, किसी भी चीज़ की जो जानकारी है वो लिमिटेड होना, जितना बता दिया उतने में ही संतुष्ट हो जाना, वो भी एक रीज़न एक्सप्लॉयटेशन का माना जाता है। कैसे? In the capitalized economy, the producers and sellers are free to produce or sell any commodity or service in any quantity. There are no specific rules regarding their pricing and quality regulation wherever they are. The rulers are not followed strictly. The rules are not followed strictly. In such situations, in the absence of true knowledge or information about usefulness of the product, quality and maintenance, conditions of use after sale services, warranty or guarantee, etc., the consumer is not given complete information about the commodity. Thus, due to limited information and lack of understanding, the consumer tends to make mistake. एक ऐसी जगह जहाँ पे हर जगह पैसा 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 ऐसा ही चल रहा होता है, ऐसे टाइम पे जो प्रोड्यूसर्स होते हैं और जो सेलर्स होते हैं उनको पूरी छूट मिली है किसी भी चीज़ को बेचने का, किसी भी चीज़ को आगे तक पहुंचाने का, क्वांटिटी हो क्वालिटी हो कुछ भी है, उनके लिए कोई भी ऐसे नए कानून कायदे नहीं बनाए गए हैं जहाँ पे वो इस तरीके के कानून कायदों को स्ट्रिक्टली फॉलो करें। ऐसी कंडीशंस में क्या होगा, अगर आपको चीज़ों की सही जानकारी नहीं है या उसके क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है आपको पता नहीं है, क्वालिटी कैसी है, कैसे मेंटेन करना है, उसकी कंडीशन कैसी है, कब तक यूज़ कर सकते हैं, बेचने के बाद क्या-क्या सर्विसेज हमें मिलेंगी, वारंटी गारंटी पीरियड क्या है, अगर इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आप चीज़ों को नहीं खरीदोगे या फिर जो भी सेलर है आपको आधी अधूरी जानकारी देता है आप चीज़ों को खरीद लेते हो, तो कहीं ना कहीं इसमें फॉल्ट किसका है, हमारा है। हमें अलर्ट और एक अवेयर कंज्यूमर होने के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या करना चाहिए, उसके बताई हुई चीज़ों के अलावा भी हमारे जो भी डाउट्स होते हैं उसे ऑन द स्पॉट परचेज करने से पहले पूछ लेना चाहिए। तो ऐसे में जब लिमिटेड आपके पास डिटेल होगी, नेचुरल है, आपकी अंडरस्टैंडिंग भी उतनी अच्छी नहीं होगी, तो आप उनसे एक्सप्लॉइट हो ही जाएंगे। Then comes third point, that is limited supply. किसी भी चीज़ की जो सप्लाई है वो लिमिटेड ही रखना, बहुत ही कम नंबर्स में चीज़ों को पहुंचाना। When supply of product or service is not, uh, in accordance with demand, artificial scarcity is created. The scarcity is created due to hoarding by traders, producers, betting or natural calamities. In such situation, traders take undue advantage by overpricing. So improper supply of commodities in the market is also responsible for exploitation of consumers. जब किसी भी चीज़ की जो सप्लाई है या जो उसकी सर्विस है वो उसके हिसाब से ना हो जितनी डिमांड होती है। मान लो अगर मार्केट में डिमांड किसी एक च्यवनप्राश की ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल मैं अभी बताऊं कोविड की सिचुएशन में च्यवनप्राश पे लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, सैनिटाइज़र पे लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, मास्क पे ज़्यादा लोग फोकस कर रहे हैं। अब ऐसे टाइम पे एक ऐसी सिचुएशन पैदा कर लेना जिसमें आर्टिफिशियल तरीके से यानी अनौपचारिक तरीके से उन चीज़ों की कमी महसूस करवा देना, तो ग्राहक क्या कहेगा, हड़बड़ा जाएगा और वो उसका फिर ज़्यादा रेट दे करके भी चीज़ों को खरीदने की कोशिश करेगा।
क्योंकि ऐसे में ट्रेडर्स जो होते हैं उनका फ़ायदा उठाते हैं और चीज़ों को ओवर प्राइस करके मार्केट में बेचना शुरू कर देते हैं। तो क्योंकि कमोडिटी की जो सप्लाई है वो लिमिटेड है, चीज़ें जो हैं वो हम तक लिमिटेड पीरियड में आ रही हैं, लिमिटेड क्वांटिटी में आ रही हैं, तो हम क्या करेंगे, उन चीज़ों को महंगे से महंगे रेट में खरीदने की कोशिश करते हैं और ऐसे में हम क्या हो जाते हैं, एक्सप्लॉइट हो जाते हैं by the producers and by the sellers. Then comes limited competition. किसी भी चीज़ की जो कंपटीशन है वो लिमिटेड ही रहना। कैसे? When a single producer or a group of producers have their monopoly in the production and the sale of the commodity or service, then due to lack of other alternative, producers exploit the consumer in different ways in such a limited or monopolized market. The consumer is dumped with defective services and commodities of low quality. जब किसी भी चीज़ का, किसी मान लो कोई भी ब्रांड का प्रोड्यूसर सिंगल है और वो अपने ग्रुप का मेन प्रोड्यूसर भी माना जाए, तो उसका एक ही सोच होती है, एक प्लानिंग होती है क्या कि इसका जो प्रोडक्शन है और इसकी जो सेल है वो मैं अपनी इच्छा से करूँगा। चीज़ों को इतना लिमिटेड पीरियड में वो लाता है कि मार्केट में उन चीज़ों की खपत होने लग जाती है। अब चीज़ों की खपत होगी तो जो कंज्यूमर है उस चीज़ की, क्योंकि उसके पास डिमांड है, तो उसको कम रेट, अ, कम अच्छी क्वालिटी में या ज़्यादा रेट दे करके या डिफेक्टिव सर्विसेज के साथ खरीदता है और एट दी एंड उसे उस चीज़ का पैसा इतना ज़्यादा देना पड़ता है कि उसकी क्वालिटी भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं निकलती। तो ऐसे में क्या होगा कि लिमिटेड चीज़ें मार्केट में होने की वजह से कस्टमर के पास ये ऑप्शन नहीं होता कि उसके अलावा कोई दूसरा उस वैसी ही चीज़ ले सके, जिसकी वजह से उन्हीं बेकार चीज़ों को उसे कई बार ख़रीदना पड़ जाता है क्योंकि उसको उसकी ज़रूरत होती है। और बाद में जब चीज़ें बिक जाती हैं तो जो सेलर्स होते हैं उसकी सारी सर्विसेज को देने के लिए मना कर देते हैं। तो ऐसे में भी कंज्यूमर जो है वो चीटेड फील करता है। तो ये थे हमने कुछ पढ़े डिटेल्स, कुछ पॉइंट्स के किन किन तरीके से कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट किया जाता है। बाकी के न्यू सब पॉइंट्स को हम आने वाले नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Till then take care, thank you.